असलाम वालेकुम दोस्तों स्टार गोट्स फार्म में आपका स्वागत हैं जैसे कि आप आपकी मुबाइल स्क्रीन पर देख रहे हैं फिर एक अलहम्दलिल्ला नया माल का लॉट नया ट्रग हमारा पहुँच चुका है हमारे फार्म पे आज बारिश काफी थी सुबा के टाइम पे और इसलिए हम लोग ने आप देखेंगे कि हम लोग करीब में ले लिए हमारा फार्म का गेट ओपन करके बकर उतारेंगे इस बार अल्ला के फजलो करम से माल ज्यादा आया है हमने ज्यादा बकरे मंगाए है जिसमें बड़े अंडू छोटे अंडू और खसी सबी है और अल्ला के फजलो करम से माल खैर और आफियस से हमारे फार्म पे पहुँच चुका है आप देखेंगे अभी हम लोग अनलोडिंग का जो प्रोसेस होता है हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं अलम्द हम लोग फ्राइडे सेटेडे संडे यह तीन दिन लोगों की छुटी भी होती है लोग टाइम भी निकाल लेते यह दिन और वीक डे में थोड़ा सी प्रोब्लम होता है तो इसलिए विकेंड में हम लोग कोशिश करते हैं कि मैक्सिमम माल हमारा विकेंड में आए क्योंकि आ आप देखेंगे सामने भी आपके मुबाइल स्क्रीन में माशालला कुपसूरत कलर कलर के गुजरी है तो बारिश बारिश आप देखें कितनी बारिश हो रही थी सुबा के टाइम पर इसलिए हम लोग ने अंदर की तरफ गेट के एकदम अंदर ले लिए शेड में हमारे अ हमारे वेस्ट भूसे होते हैं जिससे जब बकरे जंप करते हैं तो उसको पैरों में कोई चीज की तकलीफ या दर्द नहीं बैटता है और वो सेफली हमारे पास उतर जाते हैं तो हमारा भी ये कारोबार है अगर एक बकरा भी अगर लंगला होता है या कुछ उसको डैमेज होता है तो बकरों को तकलीफ के साथ साथ हमारा भी नुकसान होता है बकरा भिकता नहीं है कोई लंगड़े बकरे कोई खरी देका नहीं तो यह सब चीजे भी हम लोग काफी ध्यान देते हैं इसलिए आप यह चीजों का टेंशन ना लिया करें मैं हमेशा बोलता हूं फिर हम लोग काफी मसरूफ है तो इसके लिए तो बैरहाल इंशाला जो लोग बोल रहे हैं प्लेटफॉर्म के लिए तो हम लोग कोशिश करेंगे प्लेटफॉर्म बनाने की तो फिल वक तभी मैं आपको पूरे बकरे एक बार सरसरी तोर पे हमारे फार्म पे दिखा देता हूं आप देख लें पूरा लोट उतर चुका है हमारा जो बीच का पैसेज है आप देखेंगे उसके अंदर पूरे बगरे आगए इसमें बड़े अंडू भी काफी आया है इस बार अगर कोई बड़े अंडू लेने का शोकेन है जिसमें 85-90 kg के भी बड़े अंडू हमारे माल म मैंने इस बार मंगाया हूँ खसी एवरेज आये है मेरे काज़ है 50-60 kg तक के एवरेज खसी होंगे और मीडियम रेंज के अंडू बहुत है जो एवरेज सभी लोगों को लगते है ज्यादा तर जो गिराक चलते है मीडियम अंडू के वो माशाला हमारे पास बहुत आए तो हाँ आप देखेंगे और मैक्सिमम माल हमारे पास गुझनी का ही आता है शिरोई कम रहते हैं मैक्सिमम माल होता है और तोड़े-बहुत कलर फुल बखरे इसमें तो रेट जैसा रहेगा इंशाललह हम लोग आज ओपन कर देंगे और इसी वीडियो के जरीए हम लोग बता भी देंगे कि क्या रेट है तो इंशाललह वीडियो पूरा देखें एंटक का देखें इंशाललह मैं रेट भी बता देता हूं फिलवक तो हम लोग आपको बकरे दिखा देते हैं खसी बकरे हमारे पस फिलवक काफी कम आए हैं अंडू ज्यादा है लेकिन अंडू में बहुत अच्छी अच्छी कॉलिटी के बकरा आए है तो आप आके देखें विजिट करें तीन दीन है फ्राइडे सेटरेडे संडे इं हम लोगों भी आगे से काफी महेंगे ही आ रहा है लेकिन उसके बावजूद हमारा रेट और लोगों से काफी कम है आप कंपेर कर सकते हैं कि हमारा रेट जो है और लोगों से कम है इसलिए हल्ला के फजलो करम से मेरे मालिक का इसान है कि हमारे इदर सेल अच्छा है माल भीक तो आज का रेट हम लोग 400 रुपया किलो करते है जो मैं थमनिल में भी अल्रेडी दाल दिया हूँ यह कोई सस्पेंस नहीं था कि इतना लंबा की जो लेकिन एक्चली बात-बात में यह तोड़ा लेड हो जाता है तो ओपन रेट है 400 रुपया किलो इसमें खसी अंडू दोनो माल बेच के इंशालला हम लोग का एवरेज वही आ जाएगा बस आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप लोग आये और ले बखरे हम लोग जितने जादा कॉंटेटी में काम करेंगे पॉसिबल है रेट उत्ता डाउन होगा आप लें आपके आज पडोस में बताएं लोग वाले अबलेबल है सारे हमारे दर अल्रीडी पहले से बैठे हुए है और जैसा जैसा भाड़ा होता रिजनेवल भाड़ा हम लोग करवा के यहां से अरेंज करा के आपको दे देंगे इंशालला तो विजिट कीजिए फ्राइडे सेटर्डे संडे हमारे फार्म पे चार सो के लोग के हिसाब से हमारा माल है इंशालला बाकी असलाम वालेकुम अल्ला हाफिज